दोस्तों, हमारे साथ इस ग्रह पर बहुत सारे प्यारे और अद्भुत जीव हैं, लेकिन इनके बारे में बहुत कुछ ऐसा है जो हम में से बहुत से लोगों को शायद नहीं पता है। ये जानवर वास्तव में अपने कुछ amazing स्किल्स से हमें चौंका सकते हैं, इसलिए हमने इन जानवरों के बारे में कुछ स्टनिंग फैक्ट्स इकट्ठे किए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप कुछ नया सीखेंगे और हमारे ग्रह पर मौजूद इन जानवरों द्वारा की जाने वाली चीज़ें आपको सरप्राइज कर देंगी कि ऐसा भी होता है। Most penguins are monogamous. दोस्तों, अधिकांश पेंगुइन जीवन भर एक ही साथी के साथ रहते हैं। और क्या आपको पता है, इनका फीमेल पेंगुइन को अट्रैक्ट करने का तरीका भी बहुत unique होता है। मेल पेंगुइन क्या करते हैं, ये फीमेल को एक कंकड़ पेश करते हैं और अगर वो स्वीकार करती है तो ये जीवन भर के लिए साथ रहते हैं। इस प्रकार के पेंगुइन अपने घोंसले बनाने के लिए कंकड़ का यूज़ करते हैं, क्योंकि ये चट्टानी तटों पर रहते हैं और एक साथ घोंसला बनाना जारी रखते हैं। Dolphins basically have names. दोस्तों, ये बात जानकर आप शॉक्ड हो जाओगे। जैसे इंसानों में सभी के नाम होते हैं, वैसे ही डॉल्फिन्स की स्पीसीज में भी सबके अलग अलग नाम होते हैं। डॉल्फिन सीटी का यूज करके बात करती हैं। डॉल्फिन्स की सीटी पर किए गए अध्ययन से पता चला है कि ये वास्तव में एक दूसरे का नाम ले सकते हैं। ये दूसरी डॉल्फिन को बुलाने के लिए अलग अलग सीटी का यूज करते हैं, जो बदले में जवाब भी देती हैं। Crocodiles are really sensitive. Water pressure में बदलाव का पता लगाने के लिए मगरमच्छों की बॉडी में छोटे छोटे सेंसिटिव उभार से बने होते हैं, लेकिन जब ये शिकार कर रहे होते हैं तो ये पानी में होने वाली छोटी से छोटी मूवमेंट को भी डिटेक्ट करने में उनकी मदद करते हैं। उनके चेहरे के साथ ही उनकी फुल बॉडी इन छोटे छोटे उभारों से ढकी होती है, जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं। और पॉसिबिलिटी ये भी है, मगरमच्छ का चेहरा इंसानों की उंगलियों से भी ज़्यादा सेंसिटिव हो सकता है। Rhinos are related to horses. दोस्तों, बहुत से लोग मानते हैं कि गैंडों के सबसे करीबी रिश्तेदार दरियाई घोड़े हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। वास्तव में गैंडों के सबसे करीबी जेनेटिक रिश्तेदार में से एक घोड़े हैं। गधे और जेबरा भी इसी जेनेटिक फैमिली का हिस्सा हैं। आप इन्हें देखकर ये नहीं जान पाएंगे। ये परिवार दिखाता है कि इन्होंने डिफरेंट एनवायरनमेंट के मुताबिक खुद को कैसे विकसित किया है। The narwhal's horn is actually a tooth. दोस्तों, देखने में शायद आपको ये किसी यूनिकॉर्न के सींग की तरह लगे। यूनिकॉर्न को आपने किसी कार्टून या एनिमेटेड मूवीज में देखा होगा, बट एक्चुअली में ऐसा नहीं है। ये एक फिश है। इसके सिर पर जो सींग है वो सींग नहीं, सिर्फ एक दांत है जो इसके मुंह के बाहर उगता है। मेल नार्वेल में ही आमतौर पर यह दांत होता है, फीमेल में नहीं, जो 10 फीट तक बढ़ सकता है। असल में इसके अंदर 10 मिलियन नर्व एंडिंग्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं। मेल बैट्स सिंग। क्या आपको पता है नर चमगादड़ मादा चमगादड़ को अट्रैक्ट करने के लिए बहुत ही क्रिएटिव लव सॉन्ग गाते हैं। ये पता चला है कि ये अपने गीतों को खास तरह से डिजाइन करते हैं और साथ ही उनकी ट्यूनिंग भी बदलते रहते हैं। ये स्तनधारियों में बहुत ही असामान्य है और उन्हें किसी भी दूसरे स्तनधारियों से अलग बनाता है। गोरिल्लाज आर इनक्रेडिबली स्ट्रॉन्ग. आपको ये बात तो पता होगी, गोरिल्लाज जो हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। वास्तव में ये अपने वजन का 10 गुना तक उठा सकते हैं। ये किसी भी इंसान से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। एक fully grown silver back gorilla की ताकत 20 इंसानों की कंबाइंड ताकत से भी ज़्यादा होती है। ये एक बेंच प्रेस पर 1814 किलोग्राम तक का वेट उठा सकते हैं और यहाँ तक कि शेरों की तुलना में उनकी बाइटिंग पावर भी ज़्यादा होती है और ये सच में काफ़ी इंप्रेसिव बात है।
prairie dogs किस। दोस्तों, आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि prairie dogs, जो ये गिलहरी टाइप जीव है, ये नमस्ते के रूप में एक दूसरे के मुंह को किस करते हैं। किस अक्सर लिविंग बिहेवियर के साथ होता है, जैसे गले लगाना, खेलना या एक दूसरे को संवारना। वैज्ञानिकों ने यह भी पता लगाया है कि ये इसे अधिकतर चिड़ियाघरों में ही करते हैं जब लोग देख रहे होते हैं, क्योंकि ये उनके अटेंशन को एंजॉय करते हैं। Hippos spend time in water because of their dry skin. दोस्तों, आपने हिप्पोज को अक्सर पानी में ही देखा होगा। इसका कारण ये है कि इनकी स्किन बहुत ड्राई होती है, जिसे हाइड्रेट रखने की जरूरत होती है। ये अपनी स्किन को ठंडा और नम बनाए रखने के लिए दिन में 16 घंटे तक पानी में बिताते हैं। जब ये पानी में नहीं होते हैं तो ये इस तरह के गुलाबी पसीने को निकालते हैं, जो एक्चुअली एक स्किन मॉइस्चराइजर और सनस्क्रीन जैसा होता है। Lions sleep a lot. दरअसल शेर दिन में 20 घंटे तक सोते हैं और शेरनियां दिन में 15 से 18 घंटे तक सोती हैं, क्योंकि शेरनी शिकार करने और बच्चों की देखभाल करने में अपना अधिक समय बिताती हैं, इसलिए उन्हें थोड़ी कम नींद आती है। क्योंकि ये शिकारी हैं, इसलिए उन्हें अपनी सुरक्षा की चिंता करने की जरूरत नहीं होती। ये रात में शिकार के लिए अपनी शक्ति को सेव करते हैं। Monkeys can do math. क्या आपको पता है बंदरों की कुछ प्रजाति लिखी हुई संख्याओं को समझ लेते हैं और गिन भी सकते हैं, जैसे 1 2 3 4 करके। पहेलियों को भी हल कर सकते हैं और प्लस माइनस वाले कुछ इक्वेशंस को भी सॉल्व कर सकते हैं। कुछ इंटेलिजेंट मंकीज तो मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। सच में ये काफी आश्चर्य की बात है कि कोई जानवर ऐसा भी कर सकता है। साइंटिस्ट भी इनका टेस्ट लेने में इंटरेस्ट रखते हैं, ये देखने के लिए कि ये कितने इंटेलिजेंट हैं, बल्कि ये देखने के लिए भी कि ये इंसानों की तरह संख्याओं को कैसे समझ लेते हैं। Tigers are good at doing impressions. दोस्तों, टाइगर्स दूसरे जानवरों की आवाज़ की नकल करते हैं और ऐसा वो तब करते हैं जब वो शिकार कर रहे होते हैं, जो उन्हें बेहद ही खतरनाक और अच्छा शिकारी बनाता है। फॉर एग्जाम्पल, वो अपने शिकार करने वाले जानवर की पुकार की नकल करते हैं ताकि वो उसे अपनी ओर अट्रैक्ट कर सके, जिससे वो उनका शिकार कर सके। Polar bears are not actually white. जो ध्रुवीय भालू होते हैं पोलर बियर्स, इनकी स्किन एक्चुअली काली होती है और उनके फर में कोई सफेद रंग भी नहीं होता है, लेकिन ये ट्रांसपेरेंट होते हैं। ये सूरज की रेस को रिफ्लेक्ट करने पर बस सफेद दिखता है। इस ट्रांसपेरेंट फर का एक फायदा ये है कि ये उन्हें आर्कटिक एनवायरनमेंट में इनविजिबल होने में हेल्प करता है। Flamingos are pink because they eat shrimp. क्या आपको पता है राजहंस असल में सफेद होते हैं, लेकिन ये जो झींगा खाते हैं वो उन्हें गुलाबी कर देता है। बीटा कैरोटीन एक लाल गुलाबी कलर का केमिकल है जो झींगे में होता है और राजहंस जब उन्हें खाते हैं तो उनके फेदर और स्किन में बीटा कैरोटीन जमा हो जाता है। जो राजहंस जितना गहरा गुलाबी होता है वो उतना ही हेल्दी होता है। Koalas have fingerprints. Koala के फिंगरप्रिंट्स इंसानों के फिंगरप्रिंट्स से बहुत ज़्यादा मिलते हैं, यहाँ तक कि साइंटिस्ट भी अंतर नहीं खोज सकते। फिंगरप्रिंट पेड़ों पर अपनी ग्रिप बनाने के लिए यूजफुल होते हैं और ये फिंगर्स की सेंसिटिविटी को भी बढ़ाते हैं और कोआला के लिए ये उसके फूड को एग्जामिन करने में भी हेल्प करते हैं। Sloths can hold their breath longer than dolphins. दोस्तों, स्लॉथ्स बहुत धीमे जानवर होते हैं। ये अपनी सांस और हार्ट बीट को धीमा कर सकते हैं, इसलिए ये 40 मिनट तक पानी के भीतर रह सकते हैं, जबकि डॉल्फिन को हर 10 मिनट में हवा के लिए ऊपर आना पड़ता है। ये एक महीने में सिर्फ एक बार ही खाते हैं और वो भी 30 ग्राम, जिसे पचाने में इन्हें एक महीने का समय लग जाता है, क्योंकि इसकी तरह इसका डाइजेस्टिव सिस्टम भी बहुत स्लो है।
तो दोस्तों, ये थे कुछ unique फीचर्स वाले animals. आपको इनमें से किस जानवर की खास बात अच्छी लगी कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस video को लाइक कीजिए और चैनल को अभी SCRIBE कीजिए।